हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज देखिए मैं आपके साथ इस ब्यूटीफुल फंदों की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। देखिए ये कितने सुंदर फंदे हैं। अगर आप किसी भी प्रोजेक्ट में बॉर्डर नहीं बना रहे हो, स्टार्टिंग से ही आप कार्डिगन बनाना शुरू करना चाहते हो तो आप इन्हीं फंदों को उसमें डालिएगा, क्योंकि जब हम ना शुरू से कार्डिगन बनाना स्टार्ट कर देते हैं, कहीं पर बॉर्डर नहीं बनाते, कई बार ना वो नीचे से इकट्ठा होने लग जाता है हमारा कार्डिगन। लेकिन इससे ये बिल्कुल ऐसे नहीं होगा, ये बहुत सुंदर बहुत प्यारा लगेगा। देखिए ऐसे अगर आप नीचे बॉर्डर भी बनाना चाहते हो तो उल्टी उल्टी सिलाइयों का बॉर्डर भी बना सकते हो। ये सीधी तरफ से इस तरह से और उल्टी तरफ से देखिए इस तरह से बना है। सिर्फ दो रो में ही ये हमारा डिज़ाइन बन गया है और बहुत सुंदर बहुत प्यारा, ये बहुत अच्छा लग रहा है ये बना हुआ। तो चलिए शुरू करते हैं। इसे आप बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में, ladies अपने लिए जो भी बनाना चाहते हैं या girls के लिए कुछ बनाना चाहते हो ना आप, वहाँ पर भी इन फंदों को देखिए डाल सकते हैं इस तरह से। बहुत सुंदर बहुत प्यारे लग रहे हैं। तो इसके लिए जो हमने फंदे डालने हैं वो लूज डालने हैं हमने फंदे, ठीक है। फंदे लूज डालने हैं तो मैं ये दो सिलाइयाँ एक साथ ले लूँगी और फंदे हमने ऐसे सिंपल सिंगल धागे से ही बना लेने हैं। देखिए इस तरह से दोनों सिलाइयों पर फंदे डालूंगी और जो हमने इसके लिए फंदे डालने हैं वो जोड़ों में डालने हैं। दो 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 ऐसे करते हुए टू टू के मल्टीपल से फंदे डालने हैं और एक फंदा हमने एक्स्ट्रा डाल लेना है बस। दो चार पाँच छ सात आठ नौ दस और ये ग्यारह, ठीक है। ये हमने ग्यारह फंदे इसमें डाल लिए। अब यहाँ से एक सिलाई को ऐसे निकाल देंगे। एक सिलाई निकालने के बाद अब यहाँ से हम वर्क को शुरू कर लेंगे। पहला फंदा हम उल्टा बनाएंगे, ठीक है। उल्टा बनाने के बाद अब यहाँ से हमने रिपीट पैटर्न स्टार्ट करना है। इस फंदे को हमने पांच बार बनाना है। तो देखिए कैसे बनाएंगे। पहले इस फंदे को उल्टा बनाया और इसे थोड़ा सा इस तरह से लूज लूप की तरह बना लेंगे, ठीक है। फिर इसी फंदे को एक बार आगे से जैसे हमने ऐसे बनाया है, अब हमने इसे ऐसे पीछे से, ठीक है, इस तरह से ऐसे पीछे से उल्टा बना लेंगे और फंदा इतना ही लंबा कर लेंगे। अब इसे फिर से आगे से बनाएंगे। ये तीन हो गए हमारे। अब फिर से पीछे से देखिए इस तरह से ये चार बार हो गया। अब फिर से इसे आगे से, ये टोटल हमने पांच फंदे बना लिए। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, इन एक फंदा हमने उल्टा बनाया था इसे छोड़ेंगे और ये दो चार एक पांच, इन पांचों फंदों को इस तरह से हमने ऐसे सिलाई को डालना है और सीधा बना देना है, सीधा इस तरह से। अब धागा अपनी तरफ, एक फंदा हमारा उल्टा। अब फिर से इस एक फंदे के पांच फंदे बनाने। देखिए इसे पहले उल्टा बनाया, इस तरह से थोड़ा सा लूज कर लिया। अब सिलाई को, सिलाई को देखिए ऐसे पीछे से इस तरह से, फिर से देखिए सिलाई को पीछे से इस तरह से फंदे में डालेंगे, इसे उल्टा बना लेंगे। ठीक है, ये दो लूप हो गई। फिर से आगे से बना लेंगे, ये तीन हो गए। फिर पीछे से बनाएंगे ऐसे ही सेम, चार हो गए। फिर से आगे से बना लेंगे, ये पांच हो गए। पांच बार बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ कर लेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे और इन पांचों फंदों को देखिए, इस उल्टे फंदे को हमने यहाँ पर ऐसे पकड़ लेना है। इन पांचों फंदों को इस तरह से लेफ्ट नीडल पर ले लेंगे इस तरह से, ठीक है। और इस फंदों को, पांचों फंदों को सीधा बना देंगे इस तरह से। अब फिर से धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। देखिए इस तरह से हमारा design बनता जाएगा। अब फिर से इस फंदे को देखिए, एक बार उल्टा बनाया और इसे ऐसे थोड़ा सा लूज कर लिया। अब पीछे से फिर से इसे उल्टा, ये दो हो गए। फिर आगे से इसे उल्टा, ये तीन हो गए। अब फिर से इसे ऐसे पीछे से बना लेंगे, ये चार हो गए। इसे आगे से बनाएंगे उल्टा, ये पांच हो गए। अब फिर से आपने इस बात का ध्यान रखना है कि ये उल्टा फंदा जो बनाया हुआ है ना, इसे हमने ऐसे पकड़ लेना है। और ये पांच फंदे हैं, देखिए हमारे ये पांच फंदे, इन पांचों फंदों में हमने इस तरह से ऐसे सिलाई डालनी है। पहले धागा हमने दूसरी तरफ कर लेना है। धागा दूसरी तरफ करने के बाद अब पांचों फंदों में ऐसे सिलाई को डालेंगे और इसे सीधा बना देंगे इस तरह से। फिर धागा अपनी तरफ आपने एक फंदा उल्टा बना लेना है, ठीक है। अब फिर से उसी design को रिपीट करेंगे। देखिए एक बार स्टार्टिंग में उल्टा बनाएंगे, इसे ऐसे खींचकर थोड़ा सा लूज कर लेंगे। अब पीछे से ऐसे सिलाई डालेंगे, फिर से इसे उल्टा बना लेंगे, उसे भी ऐसे ही लूज रखेंगे।
फिर आगे से बना लेंगे, ये तीन हो गए। अब फिर से इस तरह से ऐसे डालते हुए पीछे से बनाएंगे, ये चार हो गए। अब फिर से आगे से बना लेंगे, ये पांच हो गए। पांच फंदे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ कर लेंगे। अब ये उल्टे फंदे को पहले हमने इस फंदे को एक साइड किया, इन पांचों फंदों में ऐसे इस तरह से देखिए नीडल को हमने डाल लेना है इस तरह से, और इसे सीधा बना दिया। अब धागा अपनी तरफ, ये एक फंदा उल्टा, फिर से धागा दूसरी तरफ, फिर से ये सॉरी फिर से धागा अपनी तरफ ही रखना है इसे, क्योंकि उल्टा ही बनाना है। अब ऐसे लूप बना लेंगे, पीछे से इस तरह से लिया, फिर से ये दो हो गए, आगे से लेंगे तीन, पीछे से बनाया ये चार, फिर आगे से बनाया पांच। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, इन पांचों फंदों में ऐसे सिलाई को डाल लेंगे और इन फंदों को सीधा बनाते हुए पांच का एक कर देंगे यहीं पर। फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। तो इस तरह से देखिए ये हमारे फंदे बनकर रेडी हो गए हैं। इस तरह से ये बन गए। अब हमने क्या करना है, उल्टी तरफ से पूरी रो ये सारे फंदों को उल्टा बना देंगे इस तरह से। बिल्कुल डिफरेंट और हटके ये design है हमारे फंदों का, और बहुत सुंदर और बहुत प्यारा भी लगेगा ये बनकर इस तरह से। ठीक है, देखिए इस तरह से ये हमारे फंदे बन गए हैं। अब इस पर आप कोई भी design कुछ भी डालना चाहो बड़े आराम से उसे डाल सकते हो। ये ज़्यादा फंदों पर हमारा बन गया है और ये कम फंदों पर मैंने बनाकर दिखाया है आपको। तो इस तरह से बना लीजिए। तो अगर आपको आज की वीडियो मेरी पसंद आई हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ चैनल को अभी सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। फिर मिलूंगी मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.